हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? Forsage busd क्या है दोस्तों? जो Forsage का कंसेप्ट है इसको समझने में बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि जिस बंदे ने कभी दोस्तों एमएलएम नहीं किया, नेटवर्क मार्केटिंग नहीं की, या कभी किसी भी ऑनलाइन बिजनेस को स्टार्ट नहीं किया या उसमें इन्वेस्ट नहीं किया, तो उसको Forsage के बारे में समझना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। हर कोई आपको बातें तो दोस्तों करता मिलेगा कि Forsage busd एक डिसेंट्रलाइज प्रोग्राम है जो पहला पूरी दुनिया का फर्स्ट हंड्रेड परसेंट डिसेंट्रलाइज है। ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करता है, इसमें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स के जरिए सारी ट्रांजैक्शन होती है। पर दोस्तों ये समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ये फ्यूचर की टेक्नोलॉजी है। आज की वीडियो में दोस्तों आपको बिल्कुल जीरो लेवल से समझाने वाला हूँ कि Forsage busd है क्या, इसमें आप काम कैसे कर सकते हो, इसमें दोस्तों आप ज्वाइन कैसे करोगे, इसमें आप पैसा कैसे कमा सकते हो, और आपको कुछ एंड में प्रूफ भी दिखाऊंगा दोस्तों कि कितने लोगों ने सिर्फ एक एक दो दो महीने में कितने लाखों और करोड़ों रुपए यहाँ से कमाए हैं, अच्छे से इसको समझ के, अच्छे से इसमें काम करके। तो Forsage को समझने से पहले दोस्तों आप Forsage को अभी फ़िलहाल भूल जाइए, जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा उन पर ध्यान दीजिए। दोस्तों जब भी हम किसी काम की काम को करने का सोचते हैं तो बहुत तीन चार तरह के हमारे पास काम आते हैं। एक तो हम कोई लेबर करते हैं या किसी कंपनी में जॉब करते हैं, सरकारी नौकरी करते हैं। तीसरा हमारे पास जो आज के टाइम में सबसे ज़्यादा चल रहा है दोस्तों, ऑनलाइन बिजनेस। अब ऑनलाइन जब भी आप कोई काम करते हो तो ऑनलाइन भी काफ़ी तरह के काम आते हैं, जैसे डिजिटल मार्केटिंग होगी दोस्तों, एमएलएम हो गया, नेटवर्क मार्केटिंग होगी, फ्रीलांसिंग होगी। ये सारे ऑनलाइन तरीके के काम हैं दोस्तों जहां से लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। उसके बाद आ जाता है दोस्तों एमएलएम या नेटवर्क मार्केटिंग। एमएलएम में होता क्या है दोस्तों, आप किसी कंपनी में पैसा लगाते हो और अपने नीचे टीम बनाते हो दोस्तों, और टीम से आपको कमीशन मिलता है, कंपनी आपको कुछ ना कुछ परसेंट वहाँ का बना के देती है, आपकी इनकम होती है। पहले आज से काफ़ी साल पहले प्रोडक्ट बेस का बहुत ज़्यादा दबदबा था दोस्तों मार्केट में, हर कोई व्यक्ति प्रोडक्ट बेस करता था जैसे। तो ये सारी दोस्तों प्रोडक्ट बेस कंपनियां थी जिनमें लोगों ने काफ़ी पैसा कमाया भी है और काफ़ी पैसा डुबाया भी है। अब प्रोडक्ट बेस में होता क्या था दोस्तों, लोग प्रोडक्ट तो खरीद लेते थे हर महीने पाँच पाँच छः छः हज़ार के, पर जब डेमो दिखाने की बारी आती थी, किसी को समझाना चाहते थे, कोई लोग समझना नहीं चाहता, और आरसीएम वेस्टीज या फॉरएवर से कोई क्यों प्रोडक्ट खरीदेगा, अपना नॉर्मल मार्केट से जाके खरीदेगा। तो जो ये प्रोडक्ट प्रोडक्ट बेस वाला कंसेप्ट है दोस्तों, ये पुराना हो चुका है और लोग अब प्रोडक्ट बेस में काम करना बिल्कुल पसंद नहीं करते। ये सारे के सारे जो काम हैं दोस्तों, ये सिर्फ नेटवर्क मार्केटिंग में ही आते हैं। मतलब नेटवर्क मार्केटिंग में काम होता कुछ नहीं है, आपने बस समझना है किसी सिस्टम को और उस सिस्टम में अपने नीचे टीम बनानी है। टीम बनाने का मतलब है कि जैसे आपने इस सिस्टम में पैसा लगाया है उसी तरीके से लोग भी आपके नीचे इसको समझेंगे, इसको दोस्तों समझाएंगे लोगों को और पैसा लगाएंगे, आपकी इनकम होती रहेगी। Forsage इन सभी कंसेप्ट से अलग कंसेप्ट है। मैं आपको अभी समझाऊंगा कि कैसे ये सबसे अलग है। ये चार पाँच सालों में देखा होगा कि cryptocurrency का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है सब पूरी दुनिया में। और एक कंट्री है साल्वाडोर दोस्तों, उसने cryptocurrency मतलब bitcoin को अपने देश में लीगल टेंडर दे दिया है कि आप इससे खरीद फरोख्त सामान, राशन बिल, बिजली का बिल तो bitcoin से आप भरा सकते हो। तो दोस्तों cryptocurrency एक ऐसा सिस्टम है, एक ऐसी करेंसी है दोस्तों जो फ्यूचर में cryptocurrency ही रहेगी। जो आपके नोट होते हैं, पैसा होता है, चिल्लर होता है, ये सब आने वाले टाइम में बंद होने वाला है। क्यों? अब आप सोचोगे कि सर मैं क्या बातें कर रहा हूँ, पर आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि पहले जो आज से काफ़ी साल पहले लेन देन होता था वो सामान के बदले सामान लिया जाता था, फिर चवन्नी अठन्नी धवन्नी दोस्तों ऐसे आया, फिर धीरे धीरे एक रुपया दो रुपया पाँच रुपया ऐसे ऐसे पाँच सौ हज़ार ऐसे नोट आ गए। अब जो कैश है दोस्तों इसका चलन बहुत कम हो चुका है, लोग ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ज़्यादा करते हैं, ये सबको पता होगा, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, डेबिट कार्ड से दोस्तों लेना देना चल रहा है। आज से आप कुछ सालों बाद देखोगे कि cryptocurrency का पूरी दुनिया में प्रभाव पड़ चुका होगा और cryptocurrency के जरिए ही सारी की सारी ट्रांजैक्शन हुआ करेंगी। तो cryptocurrency को आप अच्छे से समझ सकते हो दोस्तों, एक बहुत ज़बरदस्त कंसेप्ट है। bitcoin के बारे में सभी ने सुना होगा, 2010 में लॉन्च हुआ था, 2009 में। उस टाइम इसका रेट दोस्तों पचास रुपये के आसपास था। आज उसी bitcoin का प्राइस दोस्तों पैंतालीस से पैंतालीस लाख से दोस्तों पैंतीस लाख के बीच में रहता है। आप देख सकते हो, एक bitcoin की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, एक रुपया होता है जैसे, उसी तरह एक bitcoin का रेट पैंतीस लाख से पैंतालीस लाख के बीच में आपको दिखेगा। तो ये रही दोस्तों पिछले ट्रेंड की बातें, इतिहास कैसे चल रहा था, ठीक है। तो उसी तरीके से दोस्तों एक Forsage का कंसेप्ट आया जनवरी 2020 में। इससे पहले आज के टाइम में ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं था दोस्तों Forsage का जो cryptocurrency के ऊपर काम करे। तो Forsage दोस्तों जनवरी 2020 में आया, इथेरियम के साथ आया ये। उस टाइम इथेरी का इथेरियम का रेट लगभग चार पाँच हज़ार रुपये के आसपास चल रहा था। तो जैसे ही Forsage लॉन्च हुआ उसके छः महीने तक इथेरियम का प्राइस दोस्तों दो तीन लाख के ऊपर पहुँच गया और देखते ही देखते जो ज्वाइनिंग अमाउंट पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये से होती थी वो सीधा पंद्रह सोलह हज़ार रुपये हो गया। तो फिर लोग लोग धीरे धीरे इसमें ज्वाइन करना बंद कर गए। उसके बाद दोस्तों Forsage में आज भी इथेरियम चल रहा है, आज भी आप देखोगे बाहरली कंट्री से लोग ज्वाइन करते हैं, क्योंकि जो Forsage का कंसेप्ट है ये डिसेंट्रलाइज कंसेप्ट है। डिसेंट्रलाइज का मतलब होता है कि दोस्तों इसको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, इसका कोई एमडी नहीं है, इसका कोई सीएमडी नहीं है। एक बार सॉफ्टवेयर बना दिया किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर बंदे ने तो वो पूरी उम्र के लिए दोस्तों कंप्यूटर में हो जाता है। और ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करता है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का मतलब ये है दोस्तों कि जितने भी पूरी दुनिया के कंप्यूटर हैं, जितने भी पूरी दुनिया के कंप्यूटर हैं उनमें रिकॉर्ड हो जाता है अगर आपने कोई भी कंसेप्ट बना दिया तो। दोस्तों पूरी दुनिया के कंप्यूटर से तो किसी कंसेप्ट को आप डिलीट नहीं ना कर सकते, क्योंकि वो तो वहाँ पे रिकॉर्ड हो चुका है। तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर डल गया है। अब आपने एक बात नोटिस की होगी कि जनवरी 2020 से लेके आज दोस्तों 2021 सितंबर चल रहा है, इसके बीच में कितनी ही कंपनियाँ आई और कितनी ही दोस्तों बंद हो चुकी हैं और कितना ही लोगों का लाखों करोड़ रुपया डुबा दिया है। अगर आप Forsage की बात करोगे दोस्तों तो Forsage जनवरी 2020 में आई थी और आज भी उसी तरीके से काम कर रही है। ना तो दोस्तों कोई साइट में प्रॉब्लम आई है। आप किसी भी कंपनी में एमएलएम सॉफ्टवेयर में अगर आपने काम किया होगा तो तीन चार महीने काम करने के बाद आपकी टीम भी परेशान होने लग जाती है दोस्तों, और आप खुद भी परेशान होते हो। क्यों? बैंक विड्रॉल की प्रॉब्लम आ जाती है कि बैंक विड्रॉल नहीं हो रहा, मेरी Kyc नहीं हो रही, मेरी Kyc गलत होगी, ऐसी आपको Forsage में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखने वाली, क्योंकि ये कंसेप्ट डिसेंट्रलाइज है। मैंने आपको बता दिया कि इसकी कोई कंपनी नहीं है दोस्तों, ये इसका कोई मालिक नहीं है, इसको कोई कंट्रोल नहीं करता। एक बार बना दिया तो बना दिया। मिस्टर लाडो इसके क्रिएटर हैं जिन्होंने इसको बनाया है। उनको बनाने का फ़ायदा ये है दोस्तों कि उनको आईडी नंबर मिला है एक, तो जितने भी पूरी दुनिया से लोग उनके नीचे जुड़े Forsage में आएंगे वो सारे के सारे एक तरीके से मिस्टर लाडो की ही टीम में होंगे। क्या हुआ, 1 जून 2021 को इन्होंने इसको BUSD पे लॉन्च किया। BUSD क्या है दोस्तों? BUSD है बाइनेंस का डॉलर। बाइनेंस आपको पता है कि पूरी दुनिया का cryptocurrency exchange है, मतलब इससे आप क्रिप्टो खरीद सकते हो। ये एक एप्लीकेशन है, जैसे हम फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम चलाते हैं, उसी तरीके का दोस्तों एक ऐप है, एप्लीकेशन है। प्ले स्टोर से आप इसको बाइनेंस को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इससे हम पूरी दुनिया में cryptocurrency कहीं भी खरीद फरोख्त कर सकते हैं। तो बाइनेंस का डॉलर है BUSD। तो इन्होंने BUSD पे लॉन्च किया। BUSD पे लॉन्च करने का मतलब क्या है दोस्तों कि कभी भी इसका प्राइस हाई नहीं होगा। जैसे मान लो आज के टाइम में BUSD का प्राइस चल रहा है 77, 78 के आसपास, तो कभी ऐसा नहीं होगा कि ये 78 से 98 हो गया या 108 हो गया या 208 हो गया, ऐसा नहीं होगा दोस्तों कभी, क्योंकि ये डॉलर के हिसाब से चलता है। जितना भी डॉलर का प्राइस होगा बस उसी के बराबर में रहेगा। तो BUSD पे लॉन्च कर दिया कि ज्वाइनिंग अमाउंट हमेशा सेम रहे, कभी भी कभी आज के आज से 10 साल बाद भी किसी को ज्वाइनिंग करने में प्रॉब्लम ना आए। अब दोस्तों रही बात Forsage में ज्वाइन करने की, तो Forsage में आपको पता होगा कि इसमें चार प्रोग्राम है। चार प्रोग्राम का मतलब है, मैं आपको दोस्तों बता देता हूँ, चार प्रोग्राम है इसमें दोस्तों, एक्स थ्री, एक्स फोर, अब ट्रिपल एक्स और एक्स गोल्ड। अभी तक एक्स गोल्ड लॉन्च नहीं हुआ है, मतलब वेबसाइट पे तो आपको दिखेगा, पर अभी इनको इन्होंने ओपन करना है इसको। बस तीन प्रोग्राम हमारे पास इस टाइम काम कर रहे हैं। तो जब भी आप ज्वाइन करोगे दोस्तों 18 BUSD से मिनिमम अमाउंट से आप ज्वाइन करोगे। मिनिमम अमाउंट मैंने बताया 18 BUSD। BUSD का मतलब है डॉलर, तो मैं अभी पूरी वीडियो में डॉलर ही यूज़ करूँगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। 18 डॉलर का मतलब क्या है दोस्तों, 18 में से 5 लगते हैं आपके एक्स थ्री में, 5 लगते हैं आपके एक्स फोर में, और दोस्तों 8 लगते हैं आपके इसमें एक्स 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 में। मतलब आपने 18 डॉलर लगाने हैं और 18 से दोस्तों आपको तीनों में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, समझो। मतलब आपको अलग-अलग से ज्वाइन नहीं करना। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो एक्स कहने का मतलब दोस्तों ये है कि जो एक्स थ्री का पहला स्लॉट है वो पाँच डॉलर का है दोस्तों, यहाँ पे देखो 5 लिखा हुआ है। एक्स फोर का पहला स्लॉट है वो पाँच डॉलर का है, यहाँ पे लिख रखा है दोस्तों। ट्रिपल एक्स का जो पहला स्लॉट है वो आठ डॉलर का, तो पाँच, पाँच और आठ, अठारह डॉलर हो गए। अब यहाँ पे दोस्तों चार पाँच डॉलर आपने हमेशा अपने पास स्मार्ट चेन रखनी है। स्मार्ट चेन मैं बता देता हूँ क्या है। स्मार्ट चेन बाइनेंस की वोलेटाइल करेंसी है, मतलब जो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होती रहती है। ये ट्रांजैक्शन फीस के लिए कटती है दोस्तों। जब भी आप cryptocurrency का लेन देन करते हो, किसी को भेजते हो, किसी से रिसीव करते हो, तो वहाँ पर कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शन अमाउंट कटता है। जैसे आप कभी बैंक में जाओगे, आपने कोई चलान कटाना है तो वो बीस तीस चालीस रुपये एक्स्ट्रा ले लेते हैं बैंक वाले सर्विस चार्ज। इसी तरीके से यहाँ भी थोड़ा बहुत चार्ज कटते हैं, छः सात रुपये, आठ रुपये, नौ रुपये, दस रुपये, इस तरीके से, ठीक है। तो आपने स्मार्ट चेन चार पाँच डॉलर की एक्स्ट्रा रखनी है। तो अगर आप मिनिमम अमाउंट की बात करो कि मिनिमम इसमें कितने से ज्वाइनिंग होती है, तो अठारह तो डॉलर हो गए दोस्तों, और पाँच डॉलर आपके स्मार्ट चेन ट्रांजैक्शन फीस के हो गए, मतलब लगभग लगा लो तेईस डॉलर से आप इसमें ज्वाइनिंग कर सकते हो, अट्ठारह सौ साढ़े अठारह सौ के आसपास ये बनता है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें होता क्या है, इसमें सारा का सारा Forsage में सारा का सारा सिस्टम मैट्रिक्स पे काम करता है और मैट्रिक्स में दोस्तों इसमें बारह बारह स्लॉट हैं हर एक में, ठीक है। अभी तक दोस्तों एक्स थ्री में भी बारह हैं, एक्स फोर में भी बारह हैं, ट्रिपल एक्स में भी बारह हैं और जो एक्स गोल्ड है इसमें है दोस्तों पंद्रह स्लॉट। ये चौथा प्रोग्राम है और ये दो तीन दिन के अंदर अंदर, थोड़े दिन के अंदर अंदर मतलब लॉन्च होने वाला है। इसमें लोग बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा लोगों को इनकम होने वाली है। तो दोस्तों इसमें ज्वाइनिंग करने के लिए आपको, अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो आपने trust wallet डाउनलोड करना है, अगर आपके पास एप्पल का मोबाइल है तो आपने एप्पल का एप्पल के मोबाइल के लिए tokenpocket डाउनलोड करना है। अब दोस्तों इनको डाउनलोड करने का क्या फ़ायदा, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि ये डिसेंट्रलाइज प्रोग्राम है Forsage. तो जो trust wallet है और tokenpocket है, इनमें डिसेंट्रलाइज ऐप्स का एक ऑप्शन होता है, वहाँ से हम अपनी आईडी को लॉगिन करते हैं। ज्वाइनिंग करने का प्रोसेस दोस्तों मैंने एक वीडियो में पहले बता रखा है, वो आपको मैं आई बटन में आप क्लिक करके उसको देख सकते हो। तो इसमें ज्वाइनिंग करने का क्या क्या फ़ायदा होगा, जब आप इसमें ज्वाइनिंग करोगे दोस्तों आपको पाँच डॉलर का ये स्लॉट मिल जाएगा, इसके नीचे तीन गोले हैं। पाँच डॉलर का आपको एक्स फोर का स्लॉट मिल जाएगा, इसके नीचे छः गोले हैं। और दोस्तों आपको स्लॉट मिलेगा ट्रिपल एक्स का, इसके नीचे टोटल चौदह गोले हैं। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप इसमें अठारह डॉलर से ही ज्वाइनिंग कर सकते हो, मतलब एक एक स्लॉट खरीद सकते हो। कुछ लोग क्या करते हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा स्लॉट बाय करते हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि जैसे मान लो पाँच पाँच स्लॉट बाय कर लेते हैं लोग, मतलब एक्स थ्री के भी पाँच, मतलब पाँच दस बीस चालीस अस्सी डॉलर तक, एक्स फोर के भी पाँच दोस्तों, पाँच दस बीस चालीस अस्सी डॉलर तक, और दोस्तों ट्रिपल एक्स के भी पाँच आठ पंद्रह उनतीस सत्तावन और एक सौ ग्यारह डॉलर तक। मतलब इतना इन्वेस्ट लोग इस सिस्टम में कर रहे हैं क्योंकि उनको इसमें से फ़ायदा दिख रहा है। अब इससे होगा क्या, जैसे आपने पाँच पाँच स्लॉट बाय कर लिए तीनों प्रोग्राम के, तो दोस्तों जब भी आप अपने नीचे एक बंदे को ज्वाइन करवाते हो इतने ही स्लॉट से, तो वहाँ पे आपको फिफ्टी परसेंट अमाउंट उसी टाइम दोस्तों मिल जाता है। इसमें ये नहीं होता दोस्तों कि आपकी एक हफ्ते बाद क्लोजिंग होगी, एक महीने बाद आपका चेक बनेगा प्रोडक्ट बेस की तरह। इसमें तो उसी टाइम जैसे ही आपने वर्क किया उसी टाइम पैसा आपके पास आ जाता है और हंड्रेड परसेंट पैसा दोस्तों टीम में डिस्ट्रीब्यूट होता है। कोई भी पैसा कंपनी के पास नहीं जाता, कंपनी तो है ही नहीं इसलिए कंपनी के पास नहीं जाता। तो सबसे बढ़िया बात तो यही है दोस्तों कि अगर आप काम करते हो, आपकी टीम काम करती है, तो पैसा आपस में ही बट जाए तो कितना बढ़िया है। क्यों हम किसी कंपनी के पास लाखों करोड़ रुपये जमा करें और वो कंपनी तीन चार महीने बाद चल के अपना पैसा इकट्ठा करके भाग जाए। तो इस तरीके से सोचना है आपने और इस तरीके से Forsage के कंसेप्ट को समझना है। अभी भी कोई दोस्तों डाउट बचता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बता दें, ठीक है।
अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इसमें इनकम कैसे कैसे होती है। अब जैसे मान लो आप यहाँ पे देख रहे हो एक्स थ्री में आपको जब पहला स्लॉट मिल जाता है पाँच डॉलर वाला, तो आपके नीचे इसमें तीन गोले हैं। तीन गोलों का दोस्तों मतलब है कि आपके नीचे जब पहला कोई भी बंदा पहला बंदा ज्वाइन करता है, ठीक है, तो आपको उसके पाँच डॉलर उसी टाइम मिल जाएंगे। दूसरा बंदा ज्वाइन करता है पाँच डॉलर आपको उसी टाइम मिल जाएंगे। तीसरा बंदा ज्वाइन करता है दोस्तों, ये तीसरी पोजीशन पे बैठेगा और इसका पैसा चला जाएगा आपके अपलाइन के पास, ये आपका स्लॉट खाली हो जाएगा पूरा, फिर से दोबारा भरने के लिए खाली हो जाएगा। अब लोगों को कन्फ्यूज़न ये रहती है कि तीन तो ये भर गए, जो चौथा बंदा आएगा वो कहाँ जाएगा। चौथा बंदा भी दोस्तों यहीं आएगा दोबारा पहली पोजीशन पे, क्योंकि ये स्लॉट रिसाइकल हो गया है। रिसाइकल का मतलब है खाली हो गया है, दोबारा से फिर यहीं आएगा और आपको पाँच डॉलर फिर मिलेंगे। और इससे पहले कंडीशन ये है कि ये वाला स्लॉट आपको भरने से पहले दूसरा स्लॉट खरीदना ज़रूरी है। अब जब आप इसका दूसरा स्लॉट खरीदते हो उसकी वैल्यू है दस डॉलर। दस डॉलर जब आप इस सिस्टम में लगाओगे दोबारा से, आपने वो अपने पास से नहीं लगाने, आपको यहाँ से दोस्तों दस डॉलर बन चुके हैं, दो बंदे आपके नीचे ज्वाइन कर चुके हैं तो आपको दस डॉलर बन चुके हैं। यही वाले दस डॉलर आपने अगले स्लॉट बाय करने के लिए लगाने हैं। जब वो आप दस डॉलर से स्लॉट खरीदोगे दोस्तों तो वो आपके अपलाइन को चले जाएगी इनकम और आपका स्लॉट बाय हो जाएगा। इसी तरीके से जब आपके नीचे बंदे स्लॉट बाय करेंगे तो वो सारी की सारी इनकम आपके पास आएगी। जैसे दस डॉलर वाला स्लॉट किसी ने बाय किया तो वो इनकम आपके पास आ जाएगी। हज़ार डॉलर वाला स्लॉट किसी ने बाय किया दोस्तों तो वो इनकम आपके पास आ जाएगी। हज़ार डॉलर का मतलब होता है लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार के बीच में होता है, तो सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये एकदम से आपके पास आ जाएंगे उसी टाइम दोस्तों, एक सेकंड के अंदर, जब भी कोई आपकी टीम में वो वाला स्लॉट बाय करेगा। तो इस तरीके से Forsage का पूरा का पूरा सिस्टम काम कर रहा है। ये तो ऊपर दोस्तों मैंने एक्स थ्री का बताया, ये है एक्स फोर प्रोग्राम। एक्स फोर में दोस्तों छः गोले हैं। जो आपका पहला बंदा ज्वाइन करता है वो आपके पहले गोले में बैठता है, दूसरा बंदा ज्वाइन करता है दूसरे गोले में बैठता है। इनकी इनकम दोस्तों आपको नहीं मिलती, इनकी इनकम चली जाती है अपलाइन के पास, आपके पहले दो गोले भर चुके हैं। उसके बाद दोस्तों तीसरा बंदा, चौथा बंदा और पांचवा बंदा जब ज्वाइन करता है, इनके पाँच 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 डॉलर आपको मिल जाते हैं। और दोस्तों आपका छठे पे स्लॉट रिसाइकल हो जाता है, आपका फिर से स्लॉट खाली हो जाता है, भरने के लिए तैयार हो जाता है। और आपने ये नहीं समझना है आपकी पाँच ही डॉलर मिलेंगे, स्लॉट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर तो आपकी आईडी लग रही है पचास डॉलर वाले स्लॉट में तो आपको पचास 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 मिलेंगे तीन पोजीशन से। अगर आपकी आईडी लग रही है पाँच हज़ार वाले डॉलर वाले स्लॉट में तो आपको तीसरी पोजीशन से पाँच हज़ार, चौथी पोजीशन से पाँच हज़ार और पाँचवीं पोजीशन से पाँच हज़ार डॉलर मिलेंगे। मतलब पंद्रह हज़ार डॉलर मिल गए आपको सिर्फ पाँच हज़ार वाले स्लॉट से, ठीक है। आपने लगाए पाँच हज़ार डॉलर थे, मिल आपको पंद्रह हज़ार डॉलर गए। और ये आपको सुनने में बहुत आसान लग रही होंगी बातें दोस्तों, पर जब आप इन पाँच हज़ार डॉलर को अस्सी से गुणा करोगे तो आप इनकम देखोगे कितने लाखों और करोड़ों में हो जाती है। इसीलिए लोग दोस्तों यहाँ पे एक एक दिन में साठ साठ सत्तर सत्तर लाख रुपए कमा लेते हैं, जो सिस्टम को अच्छे से समझ जाते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे दोस्तों ट्रिपल एक्स का प्रोग्राम भी है। ट्रिपल एक्स में भी ट्रिपल एक्स में भी दोस्तों जो पहले दो गोले हैं इनकी इनकम आपको नहीं मिलेगी, उसके बाद अगले दोस्तों चार गोले हैं उनकी इनकम आपको मिलेगी थर्टी परसेंट, उसके बाद नीचे के आठ गोले हैं उनकी इनकम आपको मिलेगी सेवेंटी परसेंट, और ऊपर के दो गोलों की थर्टी और सेवेंटी परसेंट दोस्तों रिसाइकल में चली जाएगी, आपका पूरा स्लॉट खाली हो जाएगा, फिर से भरने के लिए तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से पूरा का पूरा Forsage का सिस्टम काम करता है। जो भी आप पैसा लगाते हो टीम में बढ़ जाता है, कोई कंपनी के पास नहीं जाता, आपकी टीम काम करती है, आपके प्लान काम करते हैं, आपको इनकम होती है दोस्तों, और नॉन वर्किंग इनकम होने के भी मैक्सिमम मैक्सिमम चांसेस रहते हैं। अब ये थोड़ी है कि आप जब आप खुद आईडी लगाओगे तब ये गोले भरेंगे, आपके अपलाइन काम करते हैं तब भी ये गोला भर सकता है दोस्तों, क्रॉस लाइन से भी ये गोला भर सकता है, ठीक है। अब चलते हैं हम एक्स गोल्ड में। एक्स गोल्ड अभी लॉन्च नहीं हुआ दोस्तों, इसके नीचे तो टोटल तीस गोले हैं, तो यहाँ पे नॉन वर्किंग इनकम आने के मैक्सिमम चांस रहते हैं। दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि ये पूरा का पूरा सिस्टम किस तरीके से काम कर रहा है, और आपको अब कोई भी डाउट बचता है तो आपने कमेंट करके ज़रूर बताएँ दोस्तों। Forsage का एक ऐसा सिस्टम है कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है टीम के बीच और कोई भी पैसा कंपनी के पास नहीं जाता। आप इसको अपने बैंक में ले सकते हो, सीधा trust wallet से वजीरएक्स में डालो, वजीरएक्स में जाके सेल कर दो और सीधा पैसा बैंक में आ जाता है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। आप अगर सिस्टम को ज्वाइन करना चाहते हो तो व्हाट्सएप कर दें, आपको नंबर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में मेरा। फालतू के क्वेश्चन पूछने के लिए प्लीज़ मुझे कोई व्हाट्सएप मत करें। अगर आपको ज्वाइन करना है तभी आप व्हाट्सएप करें, ठीक है। थोड़ा बहुत हाँ आपके डाउट बच्चे हैं कोई वो क्लियर हो जाएंगे, टेंशन फ्री होके आप इस फील्ड में काम कर सकते हो। cryptocurrency की फील्ड है दोस्तों, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की फील्ड है, जो आज से पाँच दस साल बाद टेक्नोलॉजी आनी है, उसमें आप अभी ज्वाइन कर लोगे तो आप आज से पाँच साल दस साल बाद के राजे कहलाओगे, ठीक है। तो क्योंकि दोस्तों अगर कोई हमारे सामने फ्यूचर की कोई टेक्नोलॉजी आती है और आप उसको पाँच दस साल पहले समझ लेते हो तो वो हंड्रेड परसेंट है कि आपको आने वाले टाइम में फ़ायदा देती ही देती है। दोस्तों मैंने आपको समझाने की काफ़ी अच्छे से कोशिश की है। पीडीएफ प्लान मैंने इसलिए समझाया है क्योंकि हर एक बंदे के पास पीडीएफ होती है, जिसके पास नहीं है उसको मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके वो डाउनलोड कर सकता है, ठीक है। पीडीएफ से आप अच्छे से समझ सकते हो, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको पूरा गाइड करने के लिए दोस्तों तैयार हूँ। आप अगर काम करना चाहते हो तो इस सिस्टम में उतर के काम कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। Thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो कैसी लगी है लाइक करके ज़रूर बताएं, अपनी पूरी टीम में इसको शेयर करें क्योंकि मैंने बिल्कुल जीरो लेवल से इसको समझाने की कोशिश की है। काफ़ी फ़ायदा होगा, किसी बंदे को आप ज्वाइन करवाना चाहते हो उसको भी ये शेयर करें दोस्तों, वो भी काफ़ी सेटिस्फाइड होगा इस वीडियो को, उनको भी काफ़ी समझ आएगा, ठीक है दोस्तों। चैनल से जुड़े रहिए, ऑनलाइन अर्निंग टिप्स आपको इस चैनल में मिलती रहेंगी। आपको दोस्तों ग्रो करना और मुझे खुद को ग्रो होना यही हमारा फ़र्ज़ है दोस्तों। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में।